हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? एनएससी का फॉर्म ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ सितंबर तक भराएगा और टेंथ ऑफ अक्टूबर को इसका एग्जाम है। तो बहुत ही सेंसिटिव मामला है कि इतने कम टाइम में आपको प्रिपरेशन भी करना है और आपकी पकड़ भी होनी चाहिए। तो इसके लिए सबसे एक्यूरेट चाहिए आपको प्रैक्टिस, क्योंकि जो चीज़ें आपने पहले से पढ़ रखी है उसको पुख्ता करिए और कुछ प्रैक्टिस करिए। तो प्रैक्टिस के लिए हमारे पास एनएससी का टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, हमारे ऐप पे आपको मिल जाएगा और इतने कम समय में प्रिपरेशन के लिए यही बेस्ट हो सकता है मेरे हिसाब से। बाकी आपकी अपनी चॉइस है। बहुत सारे लोग तेज़ी से परचेस कर रहे हैं और पिछले साल भी लगभग वन थाउजेंड लोगों ने परचेज किया था, बहुत लोग सक्सेसफुल हुए थे। तो मैं एनएससी का एम्प्लॉय होने के नाते बहुत अच्छे क्वेश्चंस यहाँ पे कलेक्शन लेके आ रहा हूँ और एग्जैक्ट पैटर्न पे ला रहा हूँ। तो आप कोशिश करिए कि टेस्ट सीरीज़ को जल्द से जल्द परचेज कर लें। बहुत सारे टेस्ट अपलोड हो चुके हैं और डेली अपलोड हो रहे हैं। तो आपसे गुजारिश है कि आप इसको लें, क्योंकि अगर आप सिलेक्शन चाहते तो देखिए दोस्तों, अभी बेरोजगारी के इतना आ, मतलब कहर फैला हुआ है कि आप कह नहीं सकते हैं। सबसे पहले तो आपको चाहिए कि आप कहीं ना कहीं एक सेंट्रल गवर्नमेंट या कोई भी गवर्नमेंट जॉब में कहीं भी आप सेटल हो जाएं। और जब आपको परमानेंट सेंट्रल गवर्नमेंट का ऑप्शन मिल रहा है तो आपको क्यों डरना है? आप सैलरी को लेकर सोच रहे हैं, सैलरी इंक्रीज होते रहते हैं, ठीक है, नहीं कमाने से तो बेटर है ना कि आप कमा रहे हैं, वो भी एक आपके पास सेंट्रल गवर्नमेंट का टैग है। तो बहुत सारी बातें हैं जो आपको सोचनी चाहिए। बहुत सारे लोग इन्फ्लुएंस हो जाते हैं एफओ को लेकर, ये वो एफओ में जाकर लोग कितना खुश हैं ये आप भी जानते हैं, और जो जॉब कर रहा है वो भी जानता है। तो आपको लेना चाहिए टेस्ट सीरीज, अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं, और नहीं भी चाहते हैं तो वो भी, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप अपने हिसाब से काम करिए, मगर मेरा सजेशन होगा, क्योंकि मैं एनएससी में ऑलरेडी जॉब कर रहा हूँ तो इन्वायरमेंट अच्छा है और बहुत सारी चीज़ें आपको पॉजिटिव मिलती है कि जो बाकी जगहों पे नहीं मिलता। मेंटल प्रेशर दुनिया जगह दुनिया भर में पड़ा हुआ है, यहाँ आपको लिटिल मेंटल प्रेशर है ना के बराबर। तो आइए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखते हैं। Who among the following got the W F World Food Prize? देखिए वर्ल्ड फूड प्राइज आया कब था? ये 1986 में आया था, 1986 में आया था। और also he was member of the planning commission, planning commission के हेड भी रह चुके, मतलब मेंबर भी रह चुके हैं, प्लानिंग कमीशन के मेंबर भी रह चुके हैं। और 1987 में इनको वर्ल्ड फूड प्राइज से भी नवाजा गया था। तो ये कौन से साइंटिस्ट है? के एल चड्डा है, एस के वसल हैं, आर एस परोड़ा हैं या डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन हैं? तो ये आपके सामने ऑप्शन है। देखिए एम एस स्वामीनाथन की अगर बात करें तो ये बहुत ही इमिनेंट साइंटिस्ट है एग्रीकल्चर के फील्ड में। इन्होंने ग्रीन रेवोल्यूशन लाया, जो कि इंडिया में ग्रीन रेवोल्यूशन लाने में इनका बहुत बड़ा हाथ रहा है। तो फाइनली आंसर भी यही है, 1987 में इनको वर्ल्ड फूड प्राइज दिया गया था और 1986 में ही ये सेटअप हुआ था। मतलब वर्ल्ड फूड प्राइज दुनिया का सबसे पहला world food prize doctor M S Swaminathan को दिया गया था, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
और अगर इनकी बुक की बात करें तो इन्होंने एक बुक लिखा था वीट रिवोल्यूशन, वीट रिवॉल्यूशन करके इन्होंने एक बुक लिखा था, इनका टाइटल था, तो इन्होंने ही लिखा था, ठीक है। 2018 में इनको world agriculture prize at 11th global agriculture leadership summit में न्यू दिल्ली में अक्टूबर 2018 में इनको इस सम्मान से भी नवाजा गया था। तो अगर बात करें national commission on farmers of India जो ये सेटअप किया गया था, इसके एक्स प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं। तो बहुत इमिनेंट साइंटिस्ट हैं और किसी न किसी वे में आपसे क्वेश्चन डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन से पूछा ही जा सकता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, which of the following was the recipient of Nobel peace prize. देखिए एग्रीकल्चर के फील्ड में पहले ऐसे साइंटिस्ट थे जिनको नोबेल प्राइज दिया गया, वो कौन थे? जी एस खुश, अमृता पटेल, संजय राजाराम या डॉक्टर एन ई बारलोग। तो इसका आंसर यही है, डॉक्टर एन ई बारलोग। इनको कौन नहीं जानता, पूरे वर्ल्ड में ग्रीन रिवोल्यूशन के अकेले जन्मदाता अगर कहा जाए तो यही थे। उसके बाद ये क्या थे, एक कहिए तो अमेरिकन वीट साइंटिस्ट थे और ये प्लांट पैथोलॉजिस्ट थे। देखिए बेसिकली ये थे क्या, अगर नॉर्मन ई बारलॉग के बारे में आपसे पूछा जाए तो आपको क्लियरली पता होना चाहिए कि ये प्लांट पैथोलॉजिस्ट थे और धीरे धीरे ये ग्रीन रिवोल्यूशन पे उतरे और इन्होंने ग्रीन रिवोल्यूशन लाया। अब देखिए हुआ क्या कि 1970 में इनको नोबेल प्राइज से नवाजा गया, क्योंकि समझिए बहुत सारे पॉपुलेशन को इन्होंने हंगर से बचाया था, पूरे वर्ल्ड में इन्होंने बहुत अच्छा काम किया। तो 1970 में इनको नोबेल पीस प्राइज दिया गया था और 1986 में इन्होंने वर्ल्ड फूड प्राइज की इस्टेब्लिशमेंट की और इन्होंने इनका नींव रखा। 1986 में इन्होंने इसलिए रखा क्योंकि इनको लगता था कि यार नोबेल पीस प्राइज है, नोबेल प्राइज है, ये सारे लोगों को दिया जा रहा है, तो एग्रीकल्चर के फील्ड में ऐसा कौन सा प्राइज है जो एज अ नोबेल कंसिडर किया जाए और लोग प्रोत्साहित होकर काम करें और बहुत ही उनको ग्लैड फील हो कि यार मुझे ये प्राइज मिला है। तो उन्होंने ही 1986 में Nobel world food prize world food prize इन्होंने सेटअप किया था 1986 में और बहुत ही अच्छा काम था इनका। और उस समय से अभी तक इन्हीं के फंड से ही ये पैसे, इन्हीं के फंड से ही ये नोबेल प्राइज़ के रूप में, मतलब समझिए जस्ट इक्विवेलेंट है एग्रीकल्चर के फील्ड में, वर्ल्ड फूड प्राइज़ दिया जाता है हर एक साल। ठीक है, आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि इस बार किनको दिया गया है वर्ल्ड फूड प्राइज़। मैं एक हिंट दे देता हूँ, ये साइंटिस्ट यूएसए से हैं, बड़ा अलग सा नाम है। तो वर्ल्ड फूड प्राइज़ 2023 किनको दिया गया है, तो ये है डॉक्टर एन ई बारलॉग। ठीक है, आपको स्पष्ट पता होना चाहिए। अब यहाँ पे बहुत अच्छा क्वेश्चन है, the brain behind the scheme operation flood, name the scientist. ये देखिए ऑपरेशन फ्लड के बारे में सबको पता होता है कि ये कौन है, ये है डॉक्टर वर्गीस कुरियन। लाल बहादुर शास्त्री, लाल बहादुर शास्त्री जब हमारे प्राइम मिनिस्टर बने तो उन्होंने वर्गीस कुरियन को बहुत बड़ा जिम्मेदारी दिया, क्योंकि ये वहाँ पे एनडीडीबी, अब ये बाद में एनडीडीबी के चेयरमैन भी रहे आनंद गुजरात में, मगर वहाँ पे इनका एक कोऑपरेटिव चलता था। जब वो वहाँ पे विजिट किए लाल बहादुर शास्त्री। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ इन्होंने देखा और इनको लगा कि अगर पूरे देश में हमारा अगर मिल्क प्रोडक्शन बढ़ाना है तो ये बहुत ही इमिनेंट साइंटिस्ट है और इनको ये काम सौंपना चाहिए। तो इन्होंने ये काम लिया और ऑपरेशन फ्लड इन्होंने चलाया, जिसको वाइट रेवोल्यूशन कहा गया और जो कि मिल्क से रिलेटेड है। तो वर्ल्ड फूड प्राइज इनको 1989 में मिला था, इनको वर्ल्ड फूड प्राइज 1989 में मिला और 1987 में किनको मिला? वो मिला था एम एस स्वामीनाथन को। हु कंडक्टेड, अब यहाँ पे बहुत अच्छा क्वेश्चन है, who conducted the research on QPM, quality protein maize पे काम किया था इन्होंने। और इनमें कौन कौन से चीज़ जो इन्होंने चाहा, क्योंकि ज़्यादातर सीरियल जो होते हैं वो लाइसिन ट्रिप्टोफैन से लेस होते हैं, मतलब कम होते हैं उसमें, ठीक है। तो इन्होंने ऐसा काम किया कि क्यों ना ऐसा क्वालिटी मेज बनाया जाए जिसमें ट्रिप्टोफान और लाइसिन, क्योंकि एसेंशियल अमीनो एसिड्स हैं, तो ट्रिप्टोफैन और लाइसिन इसमें अवेलेबल हो। तो इन्होंने इस पे काम किया और इसी के लिए इनको 2000 में वर्ल्ड फूड प्राइज भी दिया गया था। 2000 ईस्वी में वर्ल्ड फूड प्राइज भी इनको दिया गया। तो ये साइंटिस्ट कौन हैं? ये हैं साइंटिस्ट हमारे एस के वसल। और ये सीमेंट में काम भी कर रहे थे, सीमेंट में काम भी कर रहे थे और ये मेज के ब्रीडर हैं। अगर मेज के ब्रीडर पे आए तो एक से एस के वसल होगा आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, father father of golden revolution in India. तो गोल्डन रेवोल्यूशन के लिए इंडिया में कौन रिस्पॉन्सिबल है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। और गोल्डन रेवोल्यूशन आप जानते हैं कि ये फ्रूट प्रोडक्शन से रिलेटेड है। तो फ्रूट प्रोडक्शन से अगर रिलेटेड है तो ऑब्वियस सी बात है कि कोई ना कोई पोमोलॉजिस्ट होंगे, वही गोल्डन रेवोल्यूशन लाए होंगे। देखिए दुनिया में जितने भी रेवोल्यूशन लाए गए हैं उसके पीछे एक साइंटिस्ट का हाथ है ही। तो doctor K L Chadha, doctor K L Chadha एक पोमोलॉजिस्ट थे और इनको गोल्डन रेवोल्यूशन का फादर कहा जाता है। तो फादर ऑफ गोल्डन रेवोल्यूशन यही है डॉक्टर के एल चड्डा। चलिए छठा क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन क्या है, which of the following is the forage breeder. आप बताइए फोरेज ब्रीडर कौन थे? बहुत अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि ये जनरली क्वेश्चन आपको कहीं मिलेगा नहीं। एक्चुअली बुक में आपको कंटेंट जरूर मिल जाएंगे, मगर देखिए बुक में बहुत सारी चीजें दी होती है। जब हम एग्जाम देकर आते हैं तो लगता है अरे यार ये लाइन तो मैंने ध्यान से पढ़ा ही नहीं था। अगर आप उसका वीडियो देख लेंगे तो आपको याद हो जाएगा। आप इसको टू एक्स या वन पॉइंट फाइव में भी करके देख सकते हैं, आपको टाइम टेकिंग लगे तो। तो ये सब चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। तो फॉरेस्ट ब्रीडर कौन थे? Doctor doctor R S Paroda, ये एक्स डीजी भी रह चुके हैं आईसीआर के, तो इंपॉर्टेंट है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इंटरनेशनल वीट ब्रीडर कौन है? संजय राजाराम, अमृता पटेल, जीएस खुश या नन? ये तो होना नहीं है। जीएस खुश ये कौन है? ये एक राइस ब्रीडर है। अमृता पटेल की बात करें तो ये कौन है? और संजय राजाराम, तो इसमें से एक ऑप्शन आपको बचता है, वो है संजय राजाराम। ये है इंटरनेशनल वीट ब्रीडर। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए कहा जा सकता है। और इनको बहुत अच्छा अवार्ड दिया गया था, इनको दिया गया था चाइनाज फ्रेंडशिप मेडल 2001 में। बहुत अच्छा काम किया था इन्होंने। चलिए आठवें क्वेश्चन पे हम लोग पहुंच चुके हैं। यहाँ पे 2000 होगा, 200 लिखा गया है। Name the scientist who was awarded the Wolf Prize for agriculture in 2000 ईस्वी for his extraordinary contribution to plant breeding and genetics specially in rice. Wolf Prize इनको दिया गया था। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और आपको कवर करना चाहिए ये सब क्वेश्चन अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। और टेस्ट सीरीज तो आपको लेना ही चाहिए, बाकी आपकी अपनी मर्जी है। तो K L Chadha, G S Khush, doctor R S Paroda या ऑल ऑफ द एबव। देखिए ऑल ऑफ द एबव तो होना नहीं है क्योंकि डॉक्टर आर एस परोड़ा अभी मैंने जस्ट बताया कि ये एक फोरेज ब्रीडर है। उसके बाद G S Khush, doctor K L Chadha, K L Chadha ये एक पोमोलॉजिस्ट हैं। तो आंसर क्या होना है? जी एस खुश, ये एक राइस ब्रीडर हैं और बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, इवन आप कह सकते हैं। और इन्होंने प्लांट ब्रीडिंग एंड जेनेटिक्स में बहुत अच्छा काम किया और राइस पे इन्होंने इनका बहुत अच्छा काम था। The term green revolution, the term ever green revolution, देखिए एक है ग्रीन रिवोल्यूशन, ये टर्म भी किसी और ने क्वाइन किया था। आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि द टर्म ग्रीन रिवोल्यूशन किसने क्वाइन किया था, क्योंकि ग्रीन रिवोल्यूशन पूरे वर्ल्ड में लाया था नॉर्मन ई बारलॉग ने, मगर जो टर्म है ग्रीन रिवोल्यूशन ये किसी और के द्वारा क्वाइंड किया गया था। तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि किसके द्वारा क्वाइंड किया गया था। हालांकि मुझे याद है, मगर आप जोर देंगे तो आपको याद हो सकता है। तो इसके लिए आंसर क्या होने वाला है? इसके आंसर हमेशा होगा डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन। ठीक है, इन्होंने एवर ग्रीन रिवोल्यूशन का नाम इन्होंने दिया है और टर्म इन्होंने ही इंट्रोड्यूस किया है। Dash was the chairman of the National Dairy Development Board from 1998 to 2014, बहुत ही रिसेंट है। The organisation which stored India's cooperative dairy movement and led to the country to becoming the latest largest milk producer in the world. इनका बहुत बड़ा रोल है इस मामले में, अगर कहा जाए तो इनका बहुत बड़ा रोल है। आ, हमारा जो मिल्क प्रोडक्शन में पूरे वर्ल्ड में अगर फर्स्ट रैंक है तो इनका बहुत बड़ा रोल है। तो आप बताइए कौन से साइंटिस्ट हैं। एक्चुअली ये चेयरमैन भी रह चुके हैं एनडीडीबी के, नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड, जो कि आनंद गुजरात में है। तो इसका आंसर क्या होने वाला है? देखिए जीएस खुश तो होगा नहीं, ये राइस के ब्रीडर हैं, ये कोई अलग साइंटिस्ट हैं। डॉक्टर अमृता पटेल।
इस पे क्या ख्याल ख्याल है आपका? यही होगा। ये एनडीडीबी के चेयरमैन रह चुके हैं और इनका बहुत इंपॉर्टेंस है। अगर हमारा मिल्क प्रोडक्शन बढ़ा है तो इनका बहुत बड़ा रोल है। तो ये था ऑलमोस्ट टेन क्वेश्चंस जो आपको बहुत अच्छा लगा हो इवन। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो। और फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर किसी और सेक्शन पे काम करेंगे। अगर आपको लगता है कि कोई स्पेशल टॉपिक आपको कवर करवाना है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं उसको कवर करूंगा। Thank you.